नमस्कार, mahaul kya hai लेकर आज मैं लखनऊ से हाजिर हूँ। लखनऊ से एक बड़ी खबर दोपहर जारी हुई, वो आप तक पहुंची गई होगी कि बहुजन समाज पार्टी की नेता mayawati ने अपना राजनीतिक उत्तराधिकार अपने भतीजे आकाश आनंद को सौंप दिया है। बहुजन मूवमेंट जो कांशी राम ने डी एस फोर या नब्बे के दशक में जिस लेवल पर ले गए और उन्होंने अपना उत्तराधिकारी जब mayawati को बनाया था तो BSP कहाँ थी और mayawati उसको कहाँ लेकर गई। आज mayawati ने अपने परिवार में ही उत्तराधिकार दिया है, तो ये राजनीतिक विरासत आज BSP कहाँ है और आकाश आनंद के ऊपर जो जिम्मेदारियां आई हैं, क्या BSP अपने पुराने मुकाम को हासिल कर पाएगी? पहला सवाल ये। दूसरा कि चंद्रशेखर रावण जो आज़ाद समाज पार्टी के हैं, जिन्होंने राजस्थान और मध्य प्रदेश में अभी उनकी शुरुआत उम्मीदों के उनके मुताबिक वो कहते हैं कि हुई है, तो आ, उन्होंने 24 घंटे पहले ही अपने सारे जो कार्यकारिणी, राष्ट्रीय कार्यकारिणी है, उसको भंग कर दिया है। और आज उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों से कहा कि सारे जो जिला अध्यक्ष हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो अपना जल्दी जल्दी ट्विटर हैंडल बनाएं और मुझे शेयर करें। यानी बहुजन समाज के अंदर नेतृत्व को लेकर और भविष्य की राजनीति को लेकर जो चिंतन मनन चल रहा है, उसके लिए मैंने सोचा दलितों, शोषितों, वंचितों की आवाज़ बाबा साहब अंबेडकर के नाम पर लखनऊ के हजरतगंज में एक छात्रावास है जिसमें इसी पृष्ठभूमि से आए छात्र रहते हैं और बहुत मेधावी छात्र भी हैं। और तो मैंने सोचा युवाओं से, छात्रों से जो अभी आ, सोच विचार जिनके दिमाग में पनप रहा है, उनसे चर्चा की जाए, जानने की कोशिश की जाए कि युवा इस राजनीति के बारे में क्या सोचता है। तो मैं जरा कुछ छात्रावास के बच्चों से शुरू करता हूँ। आपका नाम क्या है?
मनोज पासवान।
तो मनोज जी, ये जो घटनाक्रम 24 घंटे में हुआ है, एक तरफ आज़ाद समाज पार्टी अपने सारे उसको भंग करके और वो तैयारी कर रही है, दूसरी तरफ mayawati जी ने लोकसभा चुनाव से पहले सारी जिम्मेदारी अपने भतीजे को दी, इसको आप कैसे देखते हैं?
इसमें अनिश्चित कुछ नहीं था। mayawati जी ने पहले ही इसका अंदेशा था कि वो भतीजे को अपने आगे लाएंगी, लेकिन ये बहुजन समाज की जो आइडियोलॉजी है उसके लिए निराशाजनक है। क्योंकि कांशीराम भी चाहते तो अपने परिवार को विरासत सौंप सकते थे। ये सीधा विचारधारा से भटकाव का मामला कहा जा सकता है। इससे हो सकता है कि कुछ अस्थायी तौर पे उनको मदद मिले, लेकिन वैचारिक तौर पे और राजनीतिक तौर पे निराशजनक, ये निराशाजनक फैसला है। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस जैसे ये हॉस्टल mayawati जी के ज़माने में बना था और जमा बना था तो इसमें तमाम अद्भुत सुविधाएं सब कुछ था। सब कुछ अगर इस प्रदेश में देखेंगे तो अंबेडकर प्रेरणा स्थल, कांशी राम, रमाबाई अंबेडकर, हर तरफ आप देखें तो सब उन्होंने ही बनवाया था। लेकिन अब 20-25 साल का जो 20 से 30 साल का युवा है वो इस दलित चिंतन को, दलित राजनीति को, शोषितों, पीड़ितों, वंचितों का जो नारा दे के राजनीति कर रहे हैं, वो इसके बारे में क्या सोचता है? इसका भविष्य किधर है?
दलित राजनीति के विचार पुरुष डॉक्टर अंबेडकर हैं और डॉक्टर अंबेडकर ने सैद्धांतिक राजनीति की वकालत हमेशा से की। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का जब उन्होंने गठन किया 1936 में, तो उनका जो मैनिफेस्टो था उसमें दलित भी थे, गरीब भी थे, कमज़ोर भी थे और उनका हमेशा से मानना था कि ऐसी ताकतें जब कभी मजबूत हों जो संप्रदाय संप्रदायवाद को बढ़ावा देती हों या दलितों, पिछड़ों या समाज के अंतिम वर्ग के लोग हैं उनके उनके खिलाफ माहौल बने। आज जैसे जीरो फीस पे एडमिशन था वो ख़त्म हो गया हम लोगों का। इसके साथ हॉस्टल आप देख लीजिए, तमाम सारी दिक्कतें हैं। पहले जब BSP समा सपा की सरकारें होती थी तो कहीं ना कहीं रियायत थी, अच्छा माहौल था, नौकरियों में कोई भी रिजर्वेशन का इम्प्लीमेंटेशन सही तरीके से नहीं होता। तो अंबेडकर विचार के केंद्र हैं, कांशीराम भी केंद्र हैं, पेरियार हैं, तो कहीं ना कहीं उससे प्रेरणा लगा। और एक जगह बंधा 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 नहीं रहेगा, कोई ना कोई रास्ता खोजेगा, निश्चित रूप से खोजेगा।
नहीं, मैं कह रहा हूं भविष्य, भविष्य आप क्या मानते हैं?
जी, किस ये जो उत्तराधिकारी दिया है।
ये आ, आ, उत्तराधिकारी दिया बहन जी ने, मैं ये कह रहा हूं बहस इस बात पर, चिंतन इस बात पर, कांशीराम मूवमेंट को कहां पहुंचा करके mayawati को अपनी थाती दे के जाते हैं, mayawati क्या दे रही हैं आकाश को?
हम्म। नहीं देखिए, एक ढलती हुई एज में ये अपना उत्तराधिकारी जो उन्होंने चुना है, ठीक है। हम इतना ही कहेंगे कि सही है, बाकी ये भाई लोग हैं, बड़े भाई हैं, ये सब बताएंगे।
तो एक बात ये बताइए, ये जो खासकर दलित युवाओं की बात मैं की जा करूं, दलित राजनीति की बात करूं, क्या इसमें बिखराव आ रहा है? जिस तरह से लोग mayawati जी के साथ खड़े थे अभी भी खड़े हैं?
जी, निश्चित तौर पर खड़े रहेंगे।
अभी भी हैं?
जी जी बिल्कुल।
और आकाश आनंद के आने के बाद भी खड़े रहेंगे?
देखिए, अब उनका कैसा वो रहता है उसे थोड़ा देखा जाएगा, समझा जाएगा उसके हिसाब।
और ये चंद्रशेखर आजाद का?
जी, अब उनके बारे में क्या है।
नहीं, मैं ये कहता हूँ कि कहते हैं कि युवाओं में उनका बड़ा जोश है, या जिन लोगों ने mayawati जी को बहुत एक्टिव नहीं, एक्टिवली नहीं देखा है, चंद्रशेखर आज़ाद उनके लिए विकल्प है। एक तो ये बात कही जाती है, दूसरी कही जाती है कि ये फिर बिखराव भी है क्या आपस में?
नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं है। हाँ, हालांकि थोड़ा बहुत ये चल रहा है, पर आज़ाद जी का भी इतना कोई ज़्यादा इफेक्ट है नहीं।
आप क्या मानते हैं भाई साहब?
जैसे ये बहन जी ने उत्तराधिकारी बनाया है वो तो सही किया है, लेकिन अब इनको आकाश आनंद को उस पार्टी के लिए काम करना होगा, सही से समाज को जोड़ने के लिए काम करना होगा, तभी बहुजन समाज उनसे जुड़ पाएगा। जैसे बहन जी ने काम किया है बहुजन समाज के लिए, वैसे इनको भी करना होगा, ये मेरा कहना है।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ पार्टी अभी है, आपके उसके उत्थान ऊपर उठने का देख रहे हैं, लोकसभा का चुनाव सामने है, आपको क्या लगता है कि इसके, इसकी कितनी संभावनाएं हैं BSP की?
जैसा संभावनाओं की बात की जाए तो ये पहल ठीक है बहन जी की, अगर बहन जी ने उन्हें उत्तराधिकारी बनाया है तो आगे चल के वो समाज को जोड़ेंगे और हो सकता है आने वाले टाइम में सरकार भी बने बसपा की, इसमें रहेगा इनका योगदान।
आगे का भविष्य दिख रहा है हमारा दलित।
आइए, चंद्रशेखर आज़ाद को कैसा मानते हैं?
वो भी बहुजन समाज के नेता ही हैं।
बहुत लोग कहते हैं कि ये बिखराव है, फूट डालने की हाँ?
वो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बिखराव कुछ नहीं है, वो भी समाज के लिए काम कर रहे हैं और बहन जी ने भी समाज के लिए काम किया है।
नहीं नहीं, कुछ नहीं है। देखिए चंद चंद्रशेखर रावण जो है, जब हम लोगों को ज़रूरत पड़ती है तो वो हमारे लिए आके खड़े होते हैं, क्योंकि वो भी बहुजन के नेता हैं।
जी।
तो जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है वो आके हम लोग खड़े, हम लोग के साथ खड़े हो जाते हैं। तो जब उनको ज़रूरत पड़ती है तो हम लोग भी उनके साथ खड़े हो जाते हैं। तो हम लोगों की जो है एकता है, एकता के कारण उनका साथ दे रहे हैं। मगर जो है बहन जी क्या है, बहन जी दलितों का ब्रांड है। हम लोग बहन जी को नहीं छोड़ेंगे, जब तक बहन जी हैं तब तक बहन जी के साथ रहेंगे। जो भी युवा वोटर बैंक है, भले चंद्रशेखर रावण के साथ जा रहा है, मगर जब वोट की बात आएगी तो वहाँ पर हम सभी लोग बहन जी के साथ जाएंगे, क्योंकि बहन जी ने दलितों के लिए बहुत कुछ किया है। जैसे यहाँ पे हॉस्टल देख रहे हैं, ये जो भी किया है बहन जी ने किया है।
ये सब इसमें दलित ही रहते हैं।
हाँ, सभी दलित रहते हैं। और जितने जो कार्य जो है बहन जी ने किया वो गवर्नमेंट आज, कोई भी गवर्नमेंट आज तक कुछ भी नहीं कर पाया है। दलितों के लिए सबसे बड़ी जो है मसीहा बहन जी थी, आगे रहेंगी भी।
मैंने सुना इस हॉस्टल से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिजल्ट बहुत अच्छे रहे।
जी जी, ये ये जो है एक तरह से यूनिवर्सिटी में बच्चे जो तैयारी कर एकेडमिक जो है डिग्रियां ले रहे हैं, उसके साथ साथ यहाँ पे तैयारी करते हैं। यूपी का सबसे बढ़िया ये हॉस्टल है, सबसे ज़्यादा जो है सिलेक्शन यहाँ एकेडमिक होने के कारण भी जो है यहाँ पे सिलेक्शन होते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं, सिविल इंजीनियरिंग होते हैं, डीएसपी में होते हैं, हर एक क्षेत्रों में जो है यहाँ पे मंथली देखिए दो चार रिजल्ट यहाँ पे आते रहते हैं, बहुत अच्छे अच्छे पद पे होते हैं। ये बहन जी ने जो है हम लोगों के लिए एक, एक तरह से जो है प्राणदय के रूप में दिया हुआ ये हॉस्टल है सर।
हाँ, मैं दर्शकों को जानकारी देते रहता हूँ तो बता दूं कि बहन जी की जब सरकार थी तब ये हॉस्टल बना था, और मैंने पहले भी बोला कि 2003 वाली सरकार में बना था, जो बी bjp के समर्थन से जब बनी थी।
जी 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 2003 में। जी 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 2003 का ही बना हुआ। हाँ हाँ जी जी बिल्कुल।
और उस उस समय तो बना, दोबारा जब सरकार आई तो इसका और अपग्रेडेशन हुआ, इसका एक्सटेंशन हुआ और अद्भुत सुविधाएं थी आ, इस हॉस्टल में।
हाँ। जी जी। जी।
अगर आप इसके परिसर को देखें, साफ सुथरा, खेल कूद सब, और यहाँ दलित आ, मतलब एस सी एस टी छात्र जो है वो हर तरह की सुविधाएं पाते हैं।
हाँ।
यहाँ सामने एक बड़ी यूनिवर्सिटी है, और माफ़ कीजिए लाइब्रेरी है, और यहाँ से जितना मुझे पता है कि गैजेटेड ऑफिसर्स और यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर, आ, मुझे लगता है कि जब से ये हॉस्टल बना है तब से सौ
जी।
हर एक फील्ड में यहाँ से।
सौ क्या वो कई सौ निकल चुके हैं।
हाँ हाँ
जी।
तो, आ?
ढाई तीन सौ बच्चे, लगभग ढाई तीन सौ बच्चे यहाँ से गजटेड अधिकारी, गजटेड पद पे लोग सेलेक्ट हुए हैं अभी तक।
जी।
डी।